Hello and good morning everyone. और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं raja रमन्ना प्रगत प्रौद्योगिकी जो एक संस्थान है परमाणु ऊर्जा विभाग भारत सरकार का, उसमें जो है apprantice bharti निकाली गई है। मैं शायद इस वीडियो को बनाने में थोड़ा लेट हो गया हूँ, बट जैसे ही मैंने इस वैकेंसीज़ को देखा है कि इसमें electronic_mechanic के लोग जो है इस वैकेंसीज़ को फिलअप कर सकते हैं, तो मैंने जो है सोचा कि आपको जो इस वीडियो के माध्यम से जो है आपको बताने का, अपने चैनल के माध्यम से बताने का मैं कोशिश करूं। ओके, चलिए हम जान लेते हैं कि आखिर किस किस ट्रेड से क्या क्या कितनी कितनी वैकेंसी निकाली गई है, क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं, उसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। देखिए 1961 के तहत जो है apprantice अधिनियम के तहत जो है इस apprantice की भर्ती की जा रही है। ओके, जिसमें लगभग 150 ट्रेड प्रशिक्षुओं apprantice के प्रशिक्षण के लिए आवेदन जो है मांगे गए हैं। ओके, बैच शुरू होने की जो तिथि है वो 1/12/2023 है। ओके, तालिका एक में सूचीबद्ध सभी ट्रेडों के लिए प्रशिक्षुता की अवधि एक वर्ष रहेगी। ठीक है, जिन लोगों ने भी आईटीआई कर लिया है उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा सुनहरा अवसर है। एमपी के स्टूडेंट के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वो लोग जो है इस वैकेंसी में भरें और जो है अपने apprantice को जो है पूरा करने की कोशिश करें। ओके, इसको आप जो है चौबीस सात से इसके फॉर्म भरने शुरू हो गए थे और इसका लास्ट डेट जो है बाईस आठ दो हज़ार तेईस जो है इसका लास्ट डेट है। तो कुछ इसके महत्वपूर्ण बातें इसमें बताई गई हैं जो कि आप इसको पढ़ सकते हैं। आप अगर आपको वीडियो क्वालिटी में कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप थोड़ा अपनी वीडियो क्वालिटी को जो है बढ़ाएंगे तो आपको जो है सभी चीज़ें बिल्कुल क्लियर जो है दिखाई देने लगेंगी। अब इसके बाद हम आयु सीमा की अगर हम बात करते हैं तो इसमें लगभग अभ्यर्थियों की जो संख्या आयु होनी चाहिए वो 18 से 22 वर्ष के बीच होनी चाहिए। और इसमें कुछ डेट्स वगैरह भी दी गई हैं कि इसके बीच जो है आपका बर्थडे होना चाहिए, है ना। इसमें आपको क्या पे होने वाला है तो आपको ग्यारह हज़ार छः सौ रुपये जो है पर मंथ जो है आपको मिलने वाले हैं। ओके, और भी बहुत सारी जो है कुछ सुविधाएं दी जाएंगी वहाँ पे, देख लीजिए आप एक बार, है ना। अब हमारे लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि हम apprantice पूरा करें और apprantice जो है के माध्यम से हम जो है सरकारी नौकरी प्राप्त करने के एक कदम की कदम बढ़ाएं हम, है ना। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आखिर कौन-कौन सी हमारी ट्रेड है। जैसे कि हमारी वेल्डर ट्रेड है जिसमें तीन वैकेंसीज आई हुई हैं। अगर आपने आईटीआई वेल्डर से किया हुआ है तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके अलावा फिटर, मशीनिस्ट, टर्नर, ड्राफ्टमैन, प्रशीतन मतलब कि एयर कंडीशनिंग वगैरह, है ना, इलेक्ट्रीशियन। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स, देखिए सबसे ज़्यादा भर्ती जो लगभग हमें दिख रही है 23 जो है वैकेंसीज हमारे electronic_mechanic आईटीआई के लिए निकाली गई है। इसके अलावा भी 24 भर्ती जो है फिटर में निकाली गई है, है ना। Instrument mechanic, electroplater, computer operating मतलब कि COPA, plumber, surveyor, mason, carpenter, सचिवी सहायक, 29 वैकेंसीज हैं यहाँ पर।
Horticulture assistant, draftsman and pump operator cum mechanic. इस तरह से कुल हमारी डेढ़ सौ वैकेंसीज हो जाती हैं। तो जो भी electronic_mechanic के स्टूडेंट हैं वो फास्ट, अगर जिनने apprantice नहीं किया है तो वो इस फॉर्म को फिलअप करें, कोशिश करें कि हम इसको फॉर्म को फिलअप करें और हम apprantice को अपनी पूरा करें। ओके, एक वेबसाइट दी गई है जिस पर जाकर जो है आप अपना पंजीकरण कर सकते हैं। इसमें आपके लिए कुछ आपको डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होगी, वो भी बताया गया है इसमें आपको, है ना, कि हमको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होने वाली है। ओके, इसके अलावा आपको कुछ, आप जब फ़ोटो अपलोड करेंगे, जो कुछ चीज़ें अपलोड करने वाले हैं तो उनका कुछ तीन सौ किलोबाइट में उनका आकार होना चाहिए। ये सब नॉर्मल चीज़ें हैं, जब आप फॉर्म भराएंगे तो आपको ये सब चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। सबसे मुख्य बात है कि हमें जो है इस फॉर्म का पता चलना कि हम आखिर फॉर्म कैसे भर सकते हैं। इसमें जो है किसी भी प्रकार का कोई एग्ज़ाम वगैरह नहीं होने वाला है। तो जिन भी लोगों ने आईटीआई उत्तीर्ण किया हुआ है दो हज़ार अठारह से पहले, देखिए इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात ये लिखी हुई है कि जिन लोगों ने दो हज़ार उन्नीस में या उसके बाद आईटीआई उत्तीर्ण की है तो वो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, उत्तीर्ण होने चाहिए। सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है। दो हज़ार अठारह में या उससे पहले अगर जिन लोगों ने आईटीआई किया हुआ है तो वो इस फॉर्म को नहीं फिलअप कर सकते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है। ओके, और भी कुछ बातें हैं तो इसमें जो है आपकी एक मेरिट लिस्ट बनने वाली है, मेरिट लिस्ट के आधार पर ही आपका जो है सिलेक्शन होने वाला है। ओके, है ना। तो और भी कुछ चीज़ें हैं जिसमें आपका फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है, फिर आपकी जो है प्रोसेस होने वाली, जिसका भी मेरिट लिस्ट में नाम आता है उनको जो है ये सब दिया जाएगा। जैसे कि आपको कुछ प्रशिक्षुओं के लिए छात्रावास की भी सुविधा यहाँ दिए जाने वाली है, है ना। छात्रावास निर्माणाधीन है, पुरुष प्रशिक्षुओं के लिए क्या है, छात्रावास निर्माणाधीन है, जबकि महिला प्रशिक्षुओं के लिए जो है शयन गृह नुमा आवास हॉल आकार के कमरे में प्रदान किया जाएगा। साझा आधार पर हर छः प्रशिक्षुओं को एक कमरा जो है आवंटित किया जाएगा। ओके, आ, ऐसी कुछ सुविधाएं जो है वहाँ पर मिलने वाली हैं आपको। तो आप इस फॉर्म को फिलअप करें। जिन लोगों ने भी अभी तक फिलअप नहीं किया है, apprantice नहीं किया है, तो वो इस फॉर्म को फिलअप करें। हमारे लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है अप्रेंटिसशिप का जो हमारा सर्टिफिकेट मिलने वाला है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है कि हम कहाँ से apprantice करते हैं। apprantice आजकल बहुत सारे एग्ज़ामों में apprantice मैंडेटरी कर दिया गया है। अगर आपके पास आईटीआई है, apprantice है, तो ही आप उस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। भले ही आपके पास कितना भी नॉलेज हो, अगर आपने apprantice नहीं किया है तो आप उस फॉर्म को फिलअप नहीं कर सकते। सो that मैं आखिरी बार आपको यही बोलना चाहूँगा कि आप apprantice कंप्लीट करें और जो है सभी फॉर्म को फिलअप करें और जल्द से जल्द जो है गवर्नमेंट जॉब पाने की जो है आप अपनी तैयारी शुरू कर दें। तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों, जय हिंद।